हाय गाइस, स्वागत है आपका daily current affairs की क्लास में। आज हम इस वीडियो में 6 फरवरी से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चन देखने वाले हैं। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए एंड कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए ताकि हमें मोटिवेशन मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। पहला क्वेश्चन है आपके सामने, पीएम मोदी ने किस राज्य में माँ कामाख्या कॉरिडोर का शिलान्यास किया है? PM Modi has laid the foundation stone of Maa Kamakhya corridor in which state? इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन ए, असम राज्य में पीएम मोदी जी ने माँ कामाख्या कॉरिडोर का शिलान्यास किया है। पीएम नरेंद्र मोदी ने माँ कामाख्या मंदिर असम गुवाहाटी में 11,000 करोड़ रुपए में ज़्यादा प्रोजेक्ट का शिलान्यास किया है। कामाख्या मंदिर कॉरिडोर को 498 करोड़ रुपए खर्च कर डेवलप किया जाएगा। पीएम मोदी जी ने इसके अलावा 358 करोड़ रुपए के गुवाहाटी में न्यू एयरपोर्ट टर्मिनल से 6 लेन रोड प्रोजेक्ट का शिलान्यास भी रखा है। 831 करोड़ के इंटरनेशनल फुटबॉल स्टेडियम का शिलान्यास भी किया है। 300 करोड़ के एक नए खेल परिसर प्रोजेक्ट का भी शिलान्यास किया है। पीएम मोदी ने असम गुवाहाटी में मेडिकल कॉलेज एंड हॉस्पिटल की एक इमारत की भी नींव रखी है। इसे 3250 करोड़ रुपए की लागत से बनाया जाएगा। माँ कामाख्या मंदिर के बारे में बात करते हैं। असम के गुवाहाटी में नीलाचल पहाड़ियों पर कामाख्या मंदिर स्थित है। यह मंदिर देवी कामाख्या को समर्पित है। कामाख्या देवी मंदिर में 51 शक्तिपीठ में से कामाख्या मंदिर एक है। दोस्तों, इसमें अम्बुबाची मेला लगाया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बनवारी लाल पुरोहित किस राज्य के राज्यपाल थे जिन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन ए, पंजाब के गवर्नर थे जिन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। अदर ऑप्शन के बारे में बात करते हैं तो हरियाणा के गवर्नर बंडारू दत्तात्रेय जी है, उत्तर प्रदेश के गवर्नर आनंदीबेन पटेल एंड छत्तीसगढ़ के गवर्नर विष्णुभूषण हरिचंदन जी है। ये सब आप गवर्नर के नाम याद रख लीजिए, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। बनवारी लाल पुरोहित ने अपना इस्तीफा राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी को भेज दिया है। पुरोहित को 21 अगस्त 2021 को पंजाब का गवर्नर नियुक्त किया गया था। इसके अलावा पुरोहित जी कई राज्यों के गवर्नर रह चुके हैं। 2017 से 2021 तक तमिलनाडु और वर्ष 2016 से 2017 तक असम के राज्यपाल रहे हैं। बनवारी लाल पुरोहित जी मध्य भारत के सबसे पुराने अंग्रेज दैनिक समाचार पत्र द हिंदवाद के मैनेजिंग एडिटर भी हैं।
आपको राज्यपाल से कुछ महत्वपूर्ण तथ्य बता देती हूँ। अनुच्छेद 153 के अनुसार प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा। राज्यपाल को दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल के रूप में नियुक्ति की जा सकती है। राज्यपाल राष्ट्रपति के प्रसादापर्यंत पद पर धारण करता है। राज्यपाल का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है, लेकिन राष्ट्रपति ने इनको हटा दिया तो अवधि से पहले भी ये समाप्त हो सकता है। राज्यपाल बनने के लिए 35 वर्ष की आयु पूरी होनी चाहिए। 35 वर्ष की आयु पूरी कर लेने पर किसी को गवर्नर नियुक्त किया जाता है। राज्यपाल राज्य के मुख्यमंत्री, हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश को शपथ दिलाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। पीएम मोदी ने तालाबीरा थर्मल पावर प्रोजेक्ट की आधारशिला किस राज्य में रखी है? इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन डी, ओडिशा राज्य में पीएम मोदी जी ने तालाबीरा थर्मल पावर प्रोजेक्ट की आधारशिला रखी है। पीएम मोदी जी ने ओडिशा में तालाबीरा थर्मल पावर प्रोजेक्ट का उद्घाटन किया है। इस परियोजना का लक्ष्य 3200 मेगावाट की क्षमता के साथ राज्य में सस्ती बिजली उपलब्ध करना है। Talabira thermal power project Sambalpur Odisha में स्थित है। स्टेशन को तीन चरणों में सक्रिय किया गया है। पहले चरण में 800 मेगावाट के तीन स्टेशन होंगे। चलिए आगे बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। किस देश में भारत का digital payment system UPI launch किया गया है? इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन सी, फ्रांस में भारत का डिजिटल पेमेंट यूपीआई लॉन्च हुआ है। यूपीआई का full form unified payment interface है। ये आप याद रख लीजिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है। यूपीआई को औपचारिक रूप से पेरिस के एफिल टावर में लॉन्च किया है। अब लोग यूपीआई के ज़रिए एफिल टावर के लिए टिकट बुक कर सकेंगे। जुलाई 2023 को अपनी फ्रांस यात्रा के दौरान पीएम नरेंद्र मोदी ने 14 जुलाई 2023 बेस्टिल परेड डे के दिवस घोषणा की कि भारत और फ्रांस यूपीआई भुगतान तंत्र का उपयोग करने पर सहमत हुए थे। यूपीआई यूज़ करने वाले देश सिंगापुर, मलेशिया, संयुक्त अरब अमीरात, फ्रांस, बेनेलक्स देश, बेल्जियम, नीदरलैंड और लग्जमबर्ग एंड स्विट्ज़रलैंड में भारत यूपीआई सिस्टम यूज़ किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन बी, चार फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है। चार फरवरी 2024 को विश्व कैंसर डे मनाया जाता है। विश्व में कैंसर के बढ़ते खतरे को लेकर लोग को जागरूकता और शिक्षित करने के लिए यह विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है।
इस साल की theme together we challenge those in power है। पहली बार इसे 2000 में विश्व कैंसर दिवस मनाने की शुरुआत की थी। कैंसर क्या होता है? कैंसर किसी शरीर के हिस्से में कोशिकाओं की असामान्य अबनॉर्मल ग्रोथ को कैंसर कहते हैं। आपको सर्वाइकल कैंसर के बारे में भी बता देती हूँ। सर्वाइकल कैंसर गर्भाशय ग्रीवा की परत में असामान्य कोशिकाओं की वृद्धि है, इसे ही सर्वाइकल कैंसर कहते हैं। सर्वाइकल कैंसर किसकी वजह से होता है? तो cervical cancer human papilloma virus HPV के संक्रमण के चलते सर्वाइकल कैंसर होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सुरक्षित इंटरनेशनल दिवस कब मनाया जाता है? इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन ए, 6 फरवरी को सुरक्षित इंटरनेशनल दिवस मनाया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देश का पहला तांबे के आवरण वाला बापू टावर कहाँ बनाया गया है? इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन सी, पटना में देश का पहला तांबे के आवरण वाला बापू टावर बनाया गया है। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को समर्पित देश का पहला सबसे बड़ा बापू टावर पटना बिहार में बनकर तैयार हो गया है। बापू टावर पटना के गर्दनी बाग में स्थित है। ये छः मंजिला टावर है। बाहरी दीवार में फोर्टी टू हज़ार किलो से तांबे की परत लगाई गई है। बापू टावर बनाने की शुरुआत 2 अक्टूबर 2018 को की गई थी। बापू टावर को बनाने में 129 करोड़ की लागत आई है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारतीय वायुसेना के द्वारा किस राज्य में अभ्यास वायु शक्ति 2024 का आयोजन किया जाएगा? इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन बी, राजस्थान में भारतीय वायुसेना के द्वारा अभ्यास वायु शक्ति 2024 का आयोजन हुआ है। भारतीय वायुसेना 17 फरवरी को राजस्थान के जैसलमेर के पोखरण रेंज में मेगा अभ्यास वायु शक्ति 2024 का आयोजन करेगी। इस साल के आयोजन में 100 से अधिक विमान और हेलीकॉप्टर भाग लेंगे। आपको प्रमुख युद्ध अभ्यास बता देती हूँ किन किन के बीच होता है। अभ्यास सदा तस्नीक भारत और सऊदी अरब के बीच होता है। नसीम अल बर्रे भारत और ओमान के बीच होता है। साइक्लोन अभ्यास भारत और मिस्र के बीच आयोजित होता है। अग्नि वॉरियर अभ्यास भारत और सिंगापुर के बीच आयोजित होता है। विनबैक्स अभ्यास भारत और वियतनाम के बीच होता है। एंड काजिंद अभ्यास भारत और कजाकिस्तान के बीच। सिम्बेक्स अभ्यास भारत और सिंगापुर के बीच होता है। एंड स्लिनेक अभ्यास भारत और श्रीलंका के बीच होता है। मैंने आपको एग्जाम से रिलेटेड सभी युद्ध अभ्यास बता दिए किन किन देश के साथ होता है, ये आप नोट डाउन कर लीजिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किस देश में मूल्यवान खनिज कोल्टन की खोज की गई है? In which country has the valuable mineral coltan been discovered?
इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन डी, केन्या में वैल्यूएबल मिनरल कोल्टन डिस्कवर्ड हुआ है। केन्या में मूल्यवान खनिज कोल्टन के अपने पहले भंडार की खोज की है। कोल्टन लिथियम की तरह होता है। लिथियम बैटरीज में यूज़ होता है। लिथियम सबसे लाइटेस्ट एंड सॉफ्टेस्ट मेटल है। कोल्टन इस खनिज का उपयोग electric car, battery, mobile phone और अन्य इलेक्ट्रिक उपकरणों में किया जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। According to FADA report what is the percentage increase in sale of electric vehicle in India in 2023? FADA report के अनुसार भारत में 2023 में इलेक्ट्रिक वाहनों की बिक्री में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन डी 49.20 परसेंट FADA report के अनुसार भारत में इलेक्ट्रिक वाहनों की बिक्री हुई है। FADA federation of automobile dealers association के मुताबिक भारत में इलेक्ट्रिक वाहनों की बिक्री 49.20 परसेंट हुई है। FADA के अनुसार भारत में वर्ष 2023 में विद्युत वाहनों की बिक्री में 49.20 परसेंट की वृद्धि दर्ज की गई है। ये जानकारी minister of state for heavy industry भारी उद्योग राज्य मंत्री कृष्णपाल गुर्जर ने 2023 को राज्यसभा में जानकारी दी है। इलेक्ट्रिक वाहनों की वृद्धि ज़्यादा होने से पर्यावरण में प्रदूषण कम होगा। दोस्तों, ये थे हमारे आज के करंट अफेयर के क्वेश्चन। आपको हमारे वीडियो का कंटेंट यूज़फुल लगा हो तो कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिए ताकि उन्हें भी आज के करंट अफेयर के क्वेश्चन रिलेटेड सभी जानकारी मिल जाए। मिलते हैं कल सुबह करंट अफेयर की क्लास में। Bye, have a nice day, take care.